नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आज हम हिमाचल प्रदेश में हुई बीएड एंट्रेंस की जो परीक्षा थी उसको डिस्कस कर रहे हैं और इससे पहले हमने इसके दो पार्ट कर लिए हैं। तो अगर आपने अभी तक वो वाले पार्ट्स नहीं देखे हैं तो आप उनको भी देख सकते हैं, हमने वो इससे पहले डिस्कस कर लिए हैं। और आखिरी जो पार्ट है देखिए, इसमें 100 से लेकर के 150 तक के जो प्रश्न हैं teaching aptitude वाले, उन सबको डिस्कस करने जा रहे हैं। तो अगर इन प्रश्नों में कुछ एक गलती रह जाए दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा गुंजाइश रहती है गलत होने की, क्योंकि अलग तरीके से साइकोलॉजी और मनोविज्ञान के प्रश्न जो है रखे जाते हैं। तो हमारी जानकारी के अनुसार जो प्रश्न सही थे या जिन प्रश्नों के उत्तर जो होने चाहिए थे वो हमने आपके बीच में डिस्कस करने की कोशिश की है। तो चलिए बिना देर किए स्टार्ट करते हैं आज के इस आखिरी पार्ट की। तो यहाँ पर 100 तक हमने पहले कर लिए थे और इसके अलावा अगला जो प्रश्न हम देखेंगे 101। तो देखिए इसका सही आंसर क्या होना चाहिए था। यहाँ पर लिखा है कि निम्नलिखित में से किसने महिला शिक्षा में सुधार के लिए महिला आर्य समाज की स्थापना की। तो सही आंसर होगा इसका देखिए विकल्प नंबर आपका जो 101 है, देखिए विकल्प नंबर ए पंडिता रामाबाई इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए 102, बीसवीं सदी की शुरुआत में निम्नलिखित संगठनों में से एक राष्ट्रीय शिक्षा आंदोलन से जुड़ा नहीं था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका विकल्प नंबर 102 का देखिए क्या हो जाएगा, विकल्प नंबर डी बारीन्द्र कुमार घोष की अनुशीलन समिति। नेक्स्ट है देखिए एक सौ थर्ड जो क्वेश्चन है 103, निम्नलिखित में से किस समिति ने शिक्षक शिक्षा कार्यक्रम में सुधार के लिए सिफारिश की। तो सही आंसर हो जाएगा इसका सी राममूर्ति समिति, 103 का सी आंसर होगा। नेक्स्ट है एनईपी 2020 निम्न के स्थान पर आई। तो यहाँ पर इसका जो सही आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर ए राष्ट्रीय शिक्षा नीति एनईपी 1986। अगला प्रश्न है 105वां, भारत में पूर्ण साक्षरता प्राप्त होने का प्राप्त न होने का मुख्य कारण क्या है। तो इसका सही आंसर होगा धन की कमी, लैक ऑफ फंड। 106, आरपीडब्ल्यूडी अधिनियम 2016 का पूर्ण रूप क्या है। तो इसका सही आंसर होगा विकल्प नंबर डी विकलांग व्यक्तियों के अधिकार अधिनियम 2016। 107वां प्रश्न है यहाँ पर देखिए, एनईपी 2020 में उल्लिखित विशेष आवश्यकता वाले बालकों का एक अन्य सुझाया नाम क्या है। तो इसका सही आंसर होना चाहिए दिव्यांग बालक, विकल्प नंबर ए। नेक्स्ट है 108, बेसिक शिक्षा का विचार किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है। तो बेसिक बेसिक शिक्षा का जो विचार है ये प्रतिपादित किया गया था, देखिए 108 जो प्रश्न है उसका विकल्प नंबर सी महात्मा गांधी के द्वारा किया गया था। 109वां प्रश्न है देखिए, National Council of Education Research and Training was established in, तो इसका जो सही आंसर होगा ये होगा 1961, सही आंसर इसका 1961 होगा। एक सौ दस दसवां प्रश्न है, जीडीपी के छः प्रतिशत के राज्य व्यय की सिफारिश किसके द्वारा की गई थी। ये था आपका कोठारी कमीशन, विकल्प नंबर ए इसका सही आंसर होगा।
नेक्स्ट एक सौ ग्यारहवां, यदि आपकी कक्षा में अधिकांश छात्र कमज़ोर हैं तो आपको क्या करना चाहिए? तो अपने शिक्षण को हमें थोड़ा सा स्लो कर देना चाहिए ताकि वो छात्र, सब छात्र जो है वो क्या है, जो स्लो लर्नर हैं वो समझ सकें उन चीज़ों को। ठीक है, नेक्स्ट है, शिक्षा का क्षेत्र संघर्षों और भ्रांतियों से भरा हुआ है चूंकि, तो इसका सही आंसर होगा शिक्षण में आने वाली समस्याएं कठोर और वैज्ञानिक जांच के लिए उत्तरदायी नहीं हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, देखिए, एक शिक्षक के रूप में कक्षा में अपनी प्रभावी उपस्थिति सुनिश्चित करने के लिए सर्वोत्तम विकल्प का चयन करें। तो सर्वोत्तम एक शिक्षक के रूप में कक्षा में अपनी प्रभावी उपस्थिति सुनिश्चित करने के लिए अच्छी तरह से स्थापित मुद्रा को अपनाकर। नेक्स्ट प्रश्न है, देखिए एक सौ चौदहवां, शिक्षण सहायक सामग्री का उपयोग निम्नलिखित के आधार पर उचित है। छात्रों को सीखने के परिणामों का अनुकूलन, मतलब छात्रों को सीखने के परिणाम परिणाम जो है उसके अनुकूल। नेक्स्ट है एक सौ पंद्रह प्रश्न, किस शिक्षण पद्धति में शिक्षार्थी की भागीदारी को सर्वोत्तम और सक्रिय बनाया जाता है? तो ये आपकी परियोजना विधि जो प्रोजेक्ट मेथड है उसमें माना जाता है इसको कि ये सर्वोत्तम और सक्रिय है। विद्यालय को बालक के विकास से संबंधित होना चाहिए, जिसमें शामिल क्या होना चाहिए? एक स्वस्थ व्यक्ति द्वारा आवश्यक कौशल का अधिग्रहण। ठीक है, नेक्स्ट देखिए अगला प्रश्न यहाँ पर, विद्यार्थी आपके प्रश्न का आंशिक रूप से सही उत्तर देता है, इसके बाद आप पुनर्बलन प्रदान करेंगे। पुनर्बलन मतलब फिर से उसको क्या करेंगे, आंशिक रूप से सही उत्तर देता है तो उसको आप ज़्यादा प्रोत्साहित करेंगे, ये इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, सबसे अच्छा कारण जिसकी वजह से एक शिक्षक अपने छात्रों से सम्मान प्राप्त करता है वह कक्षा में नवाचार अभ्यास का पालन करता है। विकल्प नंबर ए सही आंसर होना चाहिए था इसका। अगर आपको लगता है दोस्तों कुछ एक प्रश्न गलत हो रहे हैं या कुछ एक का उत्तर अलग हो सकता है तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में जाकर बेझिझक हमसे कह सकते हैं ताकि हर एक विद्यार्थी तक सही से नॉलेज पहुँच सके। छात्रों में नैतिक मूल्यों का विकास बहुत महत्वपूर्ण है, इसे विकसित करने के लिए आप क्या करेंगे? तो देखिए खुद को एक प्रेरणा स्रोत के रूप में आप मतलब रोल मॉडल के रूप में प्रस्तुत करने की बात होनी चाहिए और यह अध्यापक का सबसे महत्वपूर्ण गुण भी माना जाता है। एक छात्र असाधारण होता है जब उसका प्रदर्शन उल्लेखनीय रूप से कैसा होता है, मतलब मतलब औसत छात्र से उच्च या निम्न होता है, तब वो असाधारण माना जाता है। भूलने की बीमारी को कैसे कम किया जा सकता है? तो भूलने की जो बीमारी है उसे कम कैसे किया जा सकता है? अति अधिगम से। तो अति अधिगम से देखिए क्या मतलब ओवर अर्निंग, ठीक है, तो उससे इसको कम किया जा सकता है, अति अधिगम। नेक्स्ट देखिए एक सौ बाईसवां प्रश्न, यदि कोई छात्र आपके खिलाफ लिपियों के मूल्यांकन में पक्षपात करने का आरोप लगाता है तो आप उससे कैसे निपटेंगे? मतलब उसको उसकी जो आंसर की है उसके द्वारा ही उसको दिखाएंगे, उसके आरोपों को खारिज तो नहीं कर सकते। मतलब यहाँ पर देखिए एक चीज़ स्पेशल आपने याद रखनी है मेनली कि जब भी आप इस तरीके की जो टीचिंग साइकोलॉजी है, खासकर जो आपका शैक्षणिक वाली बात जिसमें आती है, देखिए वहाँ पर आपको बच्चे के जो फेवर में ही आंसर देने की कोशिश करनी चाहिए। काफ़ी हद तक वो क्वेश्चन आपका वैसे सही हो जाता है। छात्रों के साथ अच्छे संबंध विकसित करने के लिए एक शिक्षक को चाहिए सबसे महत्वपूर्ण गतिविधि का चयन करें। तो व्यक्तिगत ध्यान दें जो छात्र के साथ अच्छे संबंध विकसित हो सके। ठीक है, या फिर अच्छी तरह से संवाद भी इसका हो सकता है, लेकिन व्यक्तिगत ध्यान दें, मुझे लगता है कि इसका ज़्यादा आंसर ये होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए, उच्च शिक्षा स्तर पर अध्यापन का मुख्य उद्देश्य क्या है? निर्णय लेने की क्षमता विकसित करना। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है आपका उच्च शिक्षा का। नेक्स्ट देखिए, छात्रों के लिए कौन सा गुण सबसे महत्वपूर्ण है? तो यहाँ पर भी वही है, इंडिपेंडेंट थिंकिंग उनकी जो होनी चाहिए वो ज़्यादा होनी चाहिए, महत्वपूर्ण, है ना। नेक्स्ट प्रश्न एक सौ छब्बीसवां, यदि विद्यालय का कोई शिक्षक विद्यालय के किसी समारोह में समय पर नहीं आता है तो आप प्रधानाचार्य के रूप में क्या करेंगे? आप उसकी जिम्मेदारियों के बारे में उसको बताएंगे, ठीक है, एकदम से उसको डांटेंगे नहीं, है ना, उसकी शिकायत स्कूल प्रबंधन समिति से भी नहीं करेंगे, तो आप पहली उसको जिम्मेदारियों से ही अवगत करवाएंगे। नेक्स्ट है एक सौ सत्ताईसवां, देखिए, विद्यालयों पर सामाजिक कुरीतियों का प्रभाव पड़ने का भय है, इसे रोकने के लिए आपका दृष्टिकोण क्या होगा? आशावादी दृष्टिकोण, मतलब आशावादिता तो होना जरूरी है, तभी आप जो है उस भय को कम कर सकते हैं, मतलब उस चीज़ को आने से रोक सकते हैं अगर आप खुद ही ऑप्टिमिस्टिक हैं तो। बालिकाओं की शिक्षा को प्राथमिकता दी जानी चाहिए क्योंकि केवल लड़कियां ही सामाजिक परिवर्तन के नेतृत्व में नेतृत्व करने में सक्षम है, ठीक है, तो ये आपका डी आंसर इसका सही होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए, जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए विद्यार्थियों को किस प्रकार प्रेरित किया जाना चाहिए? गहन अध्ययन के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए एक सौ तीसवां, परिवार एक साधन है, तो यह है निरौपचारिक शिक्षा, ठीक है, निरौपचारिक शिक्षा, दूरस्थ भी नहीं होगा, औपचारिक भी अनौपचारिक भी नहीं होगा। नेक्स्ट है देखिए, ग्रामीणों के तनाव, ग्रामीणों में तनाव है और आप वहाँ शिक्षक हैं, आप क्या करेंगे? उन्हें शांत करने की कोशिश करेंगे, पुलिस को रिपोर्ट नहीं करेंगे, है ना, ग्राम प्रधान को भी सूचित नहीं करेंगे। नेक्स्ट है एक सौ बत्तीसवां, गृह कार्य देने का यह लाभ है कि विद्यार्थी स्वाध्ययन की आदत विकसित कर सकें। विकल्प नंबर डी सही आंसर होगा। स्कूलों में पर्यावरण शिक्षा दी जानी चाहिए क्योंकि यह जीवन का महत्वपूर्ण हिस्सा है, ठीक है। अगला प्रश्न है एक सौ चौंतीसवां, शिक्षण की गुणवत्ता किससे परिलक्षित होती है? तो छात्रों द्वारा पूछे गए प्रश्नों से, और ये बहुत बार ये प्रश्न पूछा जाता है, रिपीट होता रहता है, तो इसको आप चाहे नोट डाउन अलग से भी कर सकते हैं। एक सौ पैंतीसवां प्रश्न देखिए, खाली पुस्तक परीक्षा प्रणाली की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता कौन सी है? तो यह छात्रों को सोचने के लिए मजबूर करती है। एक सौ छत्तीसवां प्रश्न है देखिए, दल शिक्षण में विकसित करने की क्षमता है, एक दूसरे के शिक्षण के पूरक की आदत। एक सौ सैंतीसवां प्रश्न का उत्तर देखिए क्या होगा, एक अच्छा संचारक वह है जो अपने दर्शकों को प्रदान करता है, है ना, अत्यधिक जानकारी, आंकड़ों की अच्छी मात्रा, संक्षिप्त प्रमाण या तथ्यों की पुनरावृत्ति। तो मतलब उसको ज़्यादा से ज़्यादा अगर उसके पास नॉलेज है, जानकारी है, तो अगर वो उसको एक्सप्रेस करता है तो वो अच्छा एक संचारक माना जाता है। उच्च शिक्षा स्तर पर शिक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो यह निर्णय लेने की क्षमता विकसित करना। ये प्रश्न दो बार आया है पेपर में, तो रिपीट है, ठीक है। आपके विद्यालय में दीपावली मेले का आयोजन हो रहा है, आप क्या करना पसंद करेंगे? समारोह में भाग लेंगे, ठीक है, क्योंकि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, जो समाज में हमारी चीज़ें घट रही हैं उसके साथ आपको जाना चाहिए।
नेक्स्ट है देखिए, आप कक्षा में एक विषय पढ़ा रहे हैं और एक छात्र उस विषय से असंबंधित प्रश्न पूछता है, आप क्या करेंगे? आप कक्षा के बाद प्रश्न का उत्तर देंगे, विकल्प नंबर डी। एक सौ इकतालीसवां प्रश्न है, राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद का उद्देश्य क्या है? शिक्षा के महाविद्यालय में मानकों को बनाए रखने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है देखिए एक सौ बयालीसवां प्रश्न, यहाँ पर यदि आप बच्चों में निरीक्षण करने की क्षमता में सुधार करना चाहते हैं तो आप निम्नलिखित में से किसकी सिफारिश करेंगे? यह मानसिक संकायों का प्रशिक्षण। एक सौ तैंतालीसवां प्रश्न देखिए, करके सीखना क्यों महत्वपूर्ण है? तो यह बच्चों को रुचि में विकसित करता है कि आप करके कुछ सीख रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि बच्चों में इंटरेस्ट जागेगा, उनकी रुचि उसकी ओर बढ़ेगी। इंद्रियों के विकसित होने का क्या मतलब है? तो देखिए इसका सही आंसर होगा विकल्प नंबर सी, अन्य शिक्षाएं इस पर निर्भर करती हैं अगर हमारी इंद्रियां विकसित हो रही हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए एक सौ पैंतालीसवां, मान लीजिए कि आपको एक दिन हिंदी माध्यम का छात्र मिलता है जिसने अंग्रेजी सीखी हुई है, उसने हिंदी से अंग्रेजी में अनुवाद करने के लिए पांच वाक्य दिए गए हैं। एक मूल्यांकनकर्ता के रूप में आप उसमें किस पहलू का मूल्यांकन करने का प्रयास करेंगे? तो यह है सबसे इंपॉर्टेंट कि समझ कितनी है उसमें, ये चीज़ आप ज़रूरी करेंगे उसमें। एक सौ छियालीसवां देखिए, N M N L M stands for, यह राष्ट्रीय साक्षरता मिशन, नेशनल लिटरेसी मिशन जिसको कहा जाता है, विकल्प नंबर ए इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए एक सौ सैंतालीसवां, आपके पास लड़कों और लड़कियों का मिश्रित वर्ग है, उनके बीच सहयोग बढ़ाने के लिए आप कौन सा तरीका अपनाएंगे? उन कार्यों को निर्धारित करना जिन्हें एक साथ करना है, सही बात है ये, है ना। एंड एक सौ अड़तालीसवां प्रश्न है देखिए, आप सार्वजनिक बोलने और वाद विवाद का प्रशिक्षण ले रहे हैं, आप निम्न में से किस विशेषता को विकसित होने की आशा नहीं कर सकते हैं? भावनाओं पर नियंत्रण, भावनाओं पर नियंत्रण रखना मुश्किल है, ठीक है, इसकी आशा नहीं की जा सकती। एक सौ उनचासवां प्रश्न है देखिए, निबंध परीक्षणों की तुलना में वस्तुनिष्ठ प्रकार के परीक्षणों का क्या लाभ है? तो नमूना सामग्री व्यापक हो सकती है, विकल्प नंबर सी सही आंसर होना चाहिए। और आखिरी प्रश्न है आज का, देखिए एक स्कूल में शिक्षा की गुणवत्ता का सबसे महत्वपूर्ण संकेतक क्या है? तो यह छात्रों की जो उपलब्धि है उसी के आधार पर माना जाता है कि जो शिक्षा, एक स्कूल की जो शिक्षा है उसकी गुणवत्ता कितनी महत्वपूर्ण है, वहीं से आंका जा सकता है। तो ये थे दोस्तों पूरे के पूरे 50 प्रश्न 101 से लेकर के 150 तक के। अगर इन प्रश्नों में कुछ गलती रह गई हो या कुछ त्रुटि हुई हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जाकर वो चीज़ बता सकते हैं। अगर आपको हमारा प्रयास अच्छा लगा है तो प्लीज़ आप इसे अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक भी कीजिए। फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों, जल्द मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक आप बने रहिए Hindi sahitya warta के साथ। शुक्रिया, जय हिंद, इनकलाब जिंदाबाद।